शिमारू के नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें चलो ठीक, मैं अपने प्रेम के लिए अपनी जान के लिए खुदी अपनी जान देता हूँ तेकन उससे पहले एक आखरी बार मेरे सीने से लुग जाओ और कि तुमने में मुझसे अभी प्रेम किया होगा चंपरा उस प्रेम की खाते बस एक बाद, उसके बाद मैं चैन से मर चाओंगा, तेरा बादा है तुमसे केटना से मर चाओंगा, तेरा बाद, चैन kilogram does not기도 झाओंगा, तेरा फ्रचस्राएंस,, तेरा बादा हैत जातंगा, तेरा बाद। कि अचया थारी के ठांश लगजए तंश हो दॉड़ो मुझे थाणश दॉसरे फाला कि मेरी हांकों में देखकर मुझे पथर का बनाना साथे हो ना छोड़ो मुझे था नो कि बात वहाँ, नील का चैना है कि तेरे लख करवा है अगर मैं दो के पास हूँ तो तुम कान हो वोड़ो मुझे, तांच मेरी आखो में देगो चंद्रा नहीं तांच, दावन्च वोड़ो अब तो में कोई नी बता सकता दांच तुम कोई नी बता सकता दांच एल धुम के जड़ो तक्त्त्त delegate मेरी, मेरी मेरी मेरे फ्रेम को अपने हिते में हमेशा सब्हाल के रखना चंट्रा अब तुम्हारे पास तो हिते है यह नहीं कोई बात पहीं लिए मेरा प्रेम तो तुम्हारे लही होगा अव्य जनम में भी फिर मिलेंगे कि अगल कि अगल अगल मानव होया दानव, चंद्रलेखा के कहर से कोई ने बच सकता चंद्रलेखा यह तुम क्या कर रही हो चंद्रलेखा देखो तुम्हारी तुरचा जुलस है जुड़िया पड़े चंद्रलेखा तुम्हे तुरचा जुड़िया बिल्कुल पसंद नहीं है ना तो फिर कुद को क्यों जला रही हो चला नहीं रही हूँ खुद को दन दे रही हूँ क्योंकि मेरी वज़े से मेरा तांश खतम हो गया नहीं चंद्रलेखा अगर तुम दावंश को बचाती तो हम सब लोग के सच्चाई सब के सामने आ जाती और हम सब लोग खतम हो जाते पर वो आफद तो बच गई उसे आप में डालो पथर का बना दो यह दीवार में चुनवा दो वो मत्ती ही नहीं पताने इतनी बड़ी कौन से शक्ती है उसके पास मुझी तो बहुत डल लगने लगा है चंद्रलेखा कहीं वो आफद अधिराज को जाकर सब कुछ सच्चना बता दे नहीं बताईगी वो क्योंकि वो हमारी सच्चाई बताना नहीं दिखाना चाहती है क्योंकि उसे यकीन है कि अधिराज सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं करता हास करकी इसकी मा के बारे में आज तो सिर्फ आपका चित्र लगाया है रानी साहिब पर बहुत चल्द आपको बेस महल में लेकर आऊंगी पचन देती हूं मैं आपको यह क्या हो रहा है यहां अच्छा हुआ रानी साहिब आप यहां आगई मैं आपसे ही मिलने आने वाली थी क्यूं क्यूंकि मैं सोच रही थी आज रात का भोजन मैं अपने हाथों से बना कर सबको खिला हूँ आखिर इस घर की पहू कुने के नाते कर्टवी है मेरा यह लड़की पिकार की बाते करना बंद करो अच्छी बात की तुम इतनी खुसे में क्यों लग रही हो हूँ रियाद आया तुम्हारी योजना असफल हो गई ना फिर क्रोप तो आएगा ही पर हां तुम्हारी सचाई सब के सामने नहीं आई ना कम से कम इस बात की खुशी मना लिए जैसे मैं मना रही हूँ अपनी पहली सफलता की खुशी क्यों रानी सायब इस चित्र को तुम्हें एग हाथ क्यों लगाया इस चित्र को हाथ तोड़ोगी तुम्हारा तूटे हुए हाथ वाली चुबेल अच्छी नहीं लगती ए लड़की सुनो सबसे पहरी बात हाथ छोड़ो और दूसरी बात इस महल की रानी हम है इसलिए यहां जो कुछ भी होगा हमारी मर्जी से होगा हाथ छोड़ो हमने कहा हाथ छोड़ो शायद आपके भूल रही है कि अधिराज ने मुझसे विवा किया है तो इस महल की रानी मैं भी हूँ ना इसका मतलब है मर्जी तो मेरी भी चलेगी आपकी तरह और मेरी मर्जी यह है कि इस महल की वास्तविक रानी का चित्र इस महल में लगाया जाए कोई रोक सके तो रोक ले कि इस तेडeding में डाए कि तो रेखahu tief रूप कि इस देवारा भी अधित अन्य ने कर व्या मुएते चूश कोई रूंत कोई झाल